मात्र भाशाओं की बात है और उसमें अंग्रेजी का तिरसकार नहीं है यह नहीं है कि अंग्रेजी का कोई बहिसकार है मात्र भाशा को प्रात्मिक्ता देने की बात है और अंग्रेजी में भी लोग पढ़ सकते हैं अंग्रेजी में बहुत सारी चीज़ उपलब्द हैं चुकि हम ग्लोबल ब्लेज में रह रहे हैं तो अंग्रेजी का तिरसकार नहीं है बलकि मातल भाषा को उसका उचे इस्तान देने की बात है और ये मुझे लगता है आने वाली पीडियों के लिए एक बहुत अच्छी सतीजी ये सोच और रिक्षा शक्ती को भी दिखाता है क्या आपको लगता है वर्षों से और पूरे देश और दुनिया में मेडिकल की पढ़ाई अंग्रेजी में हुआ करती थी कई और देश ऐसे हैं जो अपनी जो लोकल लेंग्वेज हैं उस पर वो MBBS या डॉक्टरी की पढ़ाई कराते हैं लेकिन हिंदी में वो पढ़ाई शुरू हो एक पूरी पद्धती को आप तोड़ रहे हो एक पूरे जिसे हम कहें कि एक नए लीक पर नए ट्रेक पर आप आ रहे हो इतना असान था क्या कि हिंदी में MBBS की पढ़ाई को शुरू कर देना और शुरू करवाने के बाद उसकी किताबें तयार करवाने के बाद उसको लागू करवा देना कितना कठें टास्क होगा ये मद्यप्रदेश सरकार के लिए भी निश्चित रूफ से ये बहुत सहच तो कम सकम नहीं था हम इंजिनिरिंग की और मेडिकल की पढ़ाई के बारे में तो को श्तरें जहीं खेंगें और ये बी लगातार देखने में आता रहा है कि अंग्राइजी माध्यम के जो विध्यारती होते हैं उसी से मिसे के बहतेर उनिंवर्सीटी में पढ़ाने आथा हो कई वार मेर्मेशं के काम भी खोड़ बी करता ह हूं तो मुझे कईबान होता है कि हिंदी माध्यम के जो विद्धारती उन्हें पर्फर्ग नहीं को ज assim को कितावे हैं लेबल की किताब को उस तरह से अलक अलग विश्यों में तैयार नहीं के गई या रोकी बहुत लूज उतनी अच्छी नहीं होति तो अब जब कि हिंदी में मेडिकल की पढ़ाई की शुरुवात हो गई है, इंजिनिरिंग की भी होगी, देर सबेर, तो उन किताबों का इस्तर, उनका लेखन और उनकी भाषा, वो कहीं किसी भी तरह से वो इस तरह अंग्रेजी से कम नहों, उनका इस्तर अंग्रेजी की कित जाबों जैसा ही हो, ताकि जो हिंदी माध्यम में जो लोग पढ़ाई करेंगे, उनका उवराल जो ग्यान है, सब्जेक्ट को लेकर, वो अंग्रेजी माध्यम के विध्यारती से किसी तरह से भी कम नहों, इस तरह हमें ध्यान देना पड़ेगा, अभी मुझे नहीं पता है कि वो हिंदी माध्यम की किताबें मेडिकल की हैं, तो वो कैसी है, क्योंकि कोई रूपांतरित किया गया, उसको अनुवाद ने किया गया, रूपांतरित किया गया, वो कोई प्रोफिसर, कोई वरिष्ट चिकिस्सक जो पहले पढ़ा चुके हैं, या जो अध्यापन कर रहे हैं, वहीं उनके बारे में जादा बहता बता पाएंगे, और वो विद्याहर्ती भी बता पाएंगे, जो अभी अंग्रेजी के माध्या में पढ़ रहे हैं, और जब वो हिंदी किताबों को जब हिंदी माध्य elders नें प पढआ कि कोई भी भाशा हो किसी भी राजी की उसमें उस तरह का अध्यन समगरी हम तयार कर पाएंगे जैसा कि अंग्री जी में अपलब्ध होती है और भाशा का बहुत करत्म हो जाएगा विद्यारती अपनी मात्र भाशा में अपनी भाशा में उसी तरह से अध्यन करके उसी इस्त सिक्षानीती को अपना रहा है क्या आपको लगता है कि नई सिक्षानीती का कोप्रियास भी यही है कि दूरुस्त अंचलों तक महुचे आपको रोकूंगा सतीज जी अमारे साथ मध्यप्रदेश के चिकिस्ता सिक्षामंत्री विश्वास सारंग जी जुड़का है फूलाइन मंत्री की एक बहुत बड़ी मंशा थी कि हिंदी में मेडिकल की पढ़ाई हो और मध्यप्रदेश देश का वो राज्य बन गया है जिसने इसकी शुरुवात कर दिये सर कितनी बड़ी मेहनत लगी कितने बड़ा प्रयास लगा इसके पीछे निश्य दुरुव से लगी हमारे देश के यशश्य पिदापत भी नहीं मोझी जी का ये संकल्प है और हमारे मुक्ति मत्री शुरात्मिक चोहान जी की पहल है और मध्यप्रदेश देश का पहला राजी बनने वाला है जो हिंदी में अब मेडिकल की पढ़ाई कराएगा हम हमारी राश्री सिक्षानीती में भी ये हिंगित था और हमें प्रसंदता है कि मध्यप्रदेश पहला राज होगा यहां हिंदी में मेडिकल की पढ़ाई होगी हमने फर्स्ट यह की तीनों जो सब्जेक्ट हैं अना टॉमी फीजियोलोजी और बाइकेमिस्टी की हिंदी कित अब का विमोचन होगा क्या लगता है विश्वास जी मध्यप्रदेश एक बार फिर लॉंचिंग पैड हो गया है इस प्रक्रिया को शुरू करने के लिए भी एक हिंदी में मेडिकल की पढ़ाई को शुरू करने को लेकर भी आपका विभाग विश्वास जी क्या लगता है आपको क्योंकि ये बहुत कटिन प्रक्रिया थी आसान नहीं था लोगों बहुत समय के बाद इस पर विचार हुआ और विचार होने के बाद अब आगामी समय में चुकि हर जगा अंग्रेजी में ही मेडिकल की पढ़ाई हो रही थी अब जब हम इसको हिंदी में पढ़ाने शुरू करने जा रहे हैं इस पूरी प्रक्रिया को कैसे अपनाया जाएगा और जो बच्चे तयार होंगे वो किस तरीके से देश और दुनिया में अपना काम शुरू कर पाएंगे आगे रख पाएंगे दिखी ये इसमें दो बाते हैं कि हमारी जो हिंदी की किताबे हैं उसमें जो टेक्निकल शब्द हैं मेडिकल के उनको परिवर्टिक नहीं किया गया उनको देवनागरी लिपी में लिखा है दुनिया के बाकी देश जहां पर अपनी मात भाषा में मेडिकल की पवाई होती है वो भी इतनी प्रक्रिया को अपनाते हैं इसलिए कोई हमारे बच्चे पीछे हो जाएंगे ऐसा नहीं है हमारे जो इस्टुडेंट हैं वो जो खासकर हिंदी भाषी है उनको और जादा सुगता के साथ इस पूरी प्रक्रिया को अपनाने में फाइदा मिलेगा बहुत बहुत शुक्रिया विश्वास जी बहुत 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 धन्यवाद हमारे साथ विश्वास सारंग चिकिसा सिक्षा मंतरी मद्रदेश शासन जुड़े हुए थे और बता रहे थे किस तरीके से रुपांतरन किया गया है किताबों का ये सीधा अनुबाद नहीं है जो टर्मिनलोजी मेडिकल के शेतर में किताबों में इस्तिमाल की जाती है वो तमाम टर्मिनलोजी का साथ-साथ हिंदी के साथ-साथ वो भी किताबों में शामिल किया गया है और आगामी समय में जो हिंदी में पढ़ाई करने वाला, MBBS की पढ़ाई करने वाला जो छात्र होगा वो देश और दुनिया में अपनी बात रख सके, अपना काम कर सके इसको लेकर उन किताबों में पूरा ध्यान रखा गया है सतीज जी लेकिन नई सिक्षा नीती, एक ऐसी सिक्षा नीती जो उन लोगों को भी जोडने का काम करने के लिए तैयार की गई है जो सिक्षा से कहीं दूर थे, या जो लोग सिक्षा तक नहीं पहुँच पा रहे थे या सिक्षा उन तक नहीं पहुँच पा रही थी आप कई लोग ऐसे थे, कई चात्र ऐसे होते हैं, कई विद्यातिया जो हिंदी माध्यम के थे लेकिन वो सोच भी नहीं पाते थे कि वो कभी मेडिकल की पढ़ाई कर पाएंगे वो कभी इंजिनियरिंग की पढ़ाई कर पाएंगे लेकिन अब जब हिंदी मेडिकल की पढ़ाई हो की शुरुआत हो जाना कि आपको लगता है कि ऐसे चात्रों के लिए भी या दूर में बैठे उन हिंदी माध्यम के चात्रों के लिए भी एक बहुत बड़ा सपना उनका पूरा होगा और जो नई सिक्षानीती की परिकल्पना है कई न कई वो भी सार्थक होगी मुझे लगता है कि ये जो लोग हिंदी माध्यम के विध्यारती हैं और जो दूरस अचलों में दूरस इस्तानों पर रहते हैं और अंग्री जी माध्यम की पढ़ाई वो उस तरह से हासिल नहीं कर पाते हैं और या हम ये कहें कि वो उस तरह के अंग्री जी की पढ़ाई उप है और जैसा कि विस्वास सारंग जी बता रहे थी मुझे बड़ी अच्छी उनकी बात लगी कि जो किताबें जो लिखी गई हैं हिंदी में उसमें टर्मिलराजी नहीं बदली गई है क्योंकि हमारे देश में जब से राश्टवासा हिंदी को राजवासा की तौर पर सुईका सुधाल की वजाय ऐसी हिंदी जो हिंदी संस्क्रति उनके शब्दों को हमने अंग्री जी से अनुवात किया हिंदी में और उसको हमने लागू किया तो वह उस तरह से प्रचलैन में या अंहे मिलगुछाल में या अभ्यास में या शिक्षामें भी वह नहीं आपाया Boston परीवाश्क सब्दावली जब हम गड़ते हैं जब किसी प्रचलित, अंग्रे जी के प्रचलित शब्द का हम हिंदी में बहुत संस्क्रतवाला अनुवाद करके वो शब्दलागातार बहुत सरे शब्द बनाते हैं यह स्दिधि सिख्छा के साथ हुती है।ब्ना देते हैं और उनलोगों को दिक्कत करती है। बहुत उन्होंने क्लियर कर दिया है विश्वा सारंग जी ने कि हमने जो तकनीकी शब्द हैं यह हम जिसको कहते हैं कि मेडिकल की टर्मिनलोजी है जो बोल्चाल में आम पब्लिक भी उसको समझती है जैसे रक्त चाप तो ठीक है लेकर उसको ब्लड प्रेशर एक बहुत कम प होता है क्योंकि यह हम तब बात कर रहे हैं उसमद्यप्रदेश की राजदानी में बैट के बात कर रहे हैं जिस मद्यप्रदेश की राजदानी ने पिछले कुछ वर्ष पहले करीब 2015 में विश्व हिंदी संभिलन की मेजबानी की थी उस मंच से कई डिकलेरेशन हुए थे कई प्रस्ताव हुए थे जिनको देश भर में अपनाने की बात की की जा रही थी उसके बाद मद्यप्रदेश ने एक हिंदी विश्विद्याले की स्थापना की अटल भ्यारी हिंदी विश्विद्याले मद्यप्रदेश में शुरू हुआ और अब मेडिकल की पढ़ाई हिंदी में होना राज्य सरकार के हिंदी को लेकर प्रतिबद्धिता हिंदी को विस्तारित करने की प्रतिबद्धिता हिंदी में कामकाज को बढ़ाने की प्रतिबद्धिता कैसे देखते हैं वो हिंदी सम्मेलन जब हुआ था भोपाल में वो मैंने लगातार उसको कवर किया था और उसमें प्रधान मंत्री नरिन मोधी जी भी आये थे और उनका भाशन मुझे अभी भी आ था उन्होंने एक बहुत अच्छी बात उस वक्त यह कही थी उन्होंने कहा था कि हम सिर्फ हिंदी की भाशा की बात न करें हम भारती भाशाओं की बात करें उन्होंने यह कहा कि क्यों हम ऐसा नहीं करते हैं कि हम हिंदी प्रदेश में अगर रहते हैं और हमारी मात्रभाशा हिंदी है तो हम हिंदी के अलावा कोई भारत की किसी और राज कि अधिक भारती भास्टा और को प्रस्थान विंदु था कि मातल भास्टा चिस्चा की भात स्क्षान-विश्द हिस्मेलन जी चो विस्तार है कि आब जा बार की एक संकलपना है तो निश्यतुरूप से आपने अच्छा जिक्र किया विश्रिंधी संबेलन में भी मौझ था और लेकिन उस संबेलन में एक और बात बहुत गहरी से बहुत गंभीरता से सामने आई थी उस पे लगातार पप्लिक डिस्कोर्स में भी बबात रहती, लोग यह कहते हैं कि जब बड़े बड़े लोग भाषन देते हैं, नेता लोग ीं कि बात करतें लेंगें जब वो देखते हैं को ऐँके परिवार के उनके अपने बच्चे आंग्री JAMES स्कूलों में पड़ते हैं और क्यूंकि हम यह चाहते हैं कि दूसरों के बच्चे तो कि गुलामी की मानसिकता को भी दिखाता है पंचपरण जो प्रदान मंतरी ने हाल में लाल किली की प्राचीर से दिये थे उसमें से दूसरा पॉइंट यही था कि हमें किसी भी हाल में गुलामी की मानसिक्ता से बाहर निकलना होगा ये कई मामलों में बहुत महत्पून था गुलामी की मानसिक्ता सिर्फ ये नहीं थी कि हम जब देश गुलाम था और उस वक्त जिस तरीके से हम काम करें लेकिन उसके बाद आज तक कई सारी चीज़ें हमारे सामने ऐसी हैं जिसमें हम आज भी उस मानसिक्ता से बाहर ने निकल पा रहे हैं या अंग्रेजी को बहुत प्रभुत देते हैं कोई वारन ने भारशा को बोली को देना शुरूब कर देते हैं लेकिन क्या आपको लगता है कि यह उन पांच प्रणों का जो एक बिंदू यह भी था कि हमें गुलामी की मानसिक्ता से बाहर निकलना होगा जिस पर और जो एक विदेशी भासा की जो ताकत थी या जिसको ताकत पर हम मानते थे या उससे कहीं भयाकरांत रहते थे या हम उसको भय महसूस उससे करते थे वो अब कहीं कम हो रहा है हिंदी का प्रयोग लगातार बढ़ रहा है और वे लोग जो हिंदी में बोलने में हिंदी में बात करने में कहीं अपने को कम तरी महसूस करते थे या अंग्रेजी में बातचीत करने में बाकी चीज काम करने में वो कहीं अपने को महत्पूर मानते थे वो प्रवर्ती लगातार कम हो रही है और उस दिशा में अगर सिक्षा नीती में इस तरह की चीजें होंगी अपनी मात कि अपने बात की है हमारे अंदर हींता का बहुत खत्म होगा और स्वाविमान राष्ट के प्रती अपनी भाषा के प्रती जो जगेगा और आगे बढ़ेगा मुझे ऐसा लगता है क्या आपको लगता है कि यह तो शुरुवात है हिंदी में एंबीबियस की पढ़ाई होना मे चार होना शुरू हो बिलकुल जैसे अब मतलब कहना चाहिए कि हमारे देश की जो अदालतों की कारवाई है बड़े कूट की सुप्रीम कोट हो है को उनकी बहुत ज्यादा तर कारवाई अंग्रे जी में होती है तो मुझे लगता है कि यह जो प्रक्रिया पढ़ाई की सिक् और शिक्छक की पूरे रिपॉर्ट गर्नाता है किसी की जांच रिपोट बनती है और फिसकी की दवाईया बाउया फ्रिस्क्रिप्शन थको कहते है यह परिचा है उसमें सब अंग्रे शी में होता है और बहुदा ये होता है कि लोग उसको समझ ही सकते मेडिकल इस्टोर वाला समझता है या डॉक्टर समझता है बीमार जो है या बीमार के जो परिजन वो समझते ही नहीं है तो मुझे लगता है कि यह शिक्षा की जो शुरुआत मात्रभार्शा में या हिंदी में शुरू हुई है वो वो आगे जाके मेडिकल सतीची दोर जाना जाओगा आपके से कि ग्वालियर में जो एरपोर्ट है उसका विस्तार भी ग्रेमंतरी करने वाले हैं कितना महत्पून होगा वो एर कनेक्टिविटी के लिहाज से और साथ-साथ जो कारिक्रम होगा जहां पर सभा में ग्रेमंतरी होंगे वहाँ प्रधान मंतरी आव जब से नरेंद मोधी जी की सरकार आई है और दूसरा उनका कारेकाल चल रहा है और तीसरे बार का दोजार चौविस का चुनाओ बहुत दिन दूर नहीं है तो मुझे लगता है एक सरकार ने पहले कारेकार ने जो पहले कारेकार में जो काम किये थे इंफरेस्टर को लेकर, कनेक्टिविटी को लेकर उसको दूसरे कारेकार में लगातार बढ़ाया है और अब ये जो इस्तिती बन रही है मुझे लगता है कि वो 2024 के आगे जाने वाली इस्तिती की पूर पीड़ का तैयार हो रही है और अभी आप देखेंगे लगातार नाकिबल अमिश है बलकि प्रदानमंत्री के भी लगातार हो रहे हैं और अभी माचल प्रदेश में आज प्रदानमंत्री थे और उन राजो में जम्मु कश्मीर की बात है या पूरबुत्तर की बात है इन्फास्ट्रक्चर को लेकर लगातार काम हो रहा है सडके हैं ट्रेन हैं और भी तमाम तरी की जो चीजें भारत को जोड़ने वाली और विकास को गत्यवीदियां लगातार बढ़ रही है तो निश्यत रूप से ग्वालियर में जो विस्तार होने वाला है उसका ग्वालियर को और ग्वालियर के आसपास की जो एक्टिविटी है विकास की गतिविदिया है उद्द्यो की गतिविदिया है उनको उस छेत्र को भी लाब मिलेगा मद्रदेश को भी मिलेगा और पूरे अम्बीबियस की पढ़ाई की शुरुआत जो मद्धिप्रुदेश में होने वाली है वो वो करवाएंगे उनके करकलनों से होगी और जो किताबे तयार की गई है रूपांतरित की गई है हिंदी में मेडिकल की पढ़ाई की उसका वो लोकारपन करेंगे लेकिन गौालियर जो हितदारी हैं उनको हितलाप भी वितरत करेंगे यानि कि एक बहुत महतपूर्ण प्रोग्राम एक बहुत महतपूर्र दोरा केंधृ एक रीमंतरी आमिद्चा का मध्यप्रदेश की धर्थी पर होने वाला है 16 तार्क बहुत महतपूर्ण होने वाली है फिलाल इस कारिकर्ट में इतना ही सतीज जी बहुत बहुत शुक्रिया करेंगे आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए चर्चा में फिलाल इतना ही दीजिए जासत नमस्कार झाल झाल